हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं आपका चैनल Share Bazar विद Ayush और इस वीडियो में दोस्तों बात करेंगे Mufti Menswear IPO के बारे में। तो दोस्तों कल Mufti Menswear की या फिर Credo Brands की Listing हमको देखने को मिलेगी ट्वेंटी सेवन दिसंबर को, यानी कल Mufti Menswear आपको बाजार में लिस्ट होता हुआ देखने को मिलेगा। तो Listing किस तरीके की हो सकती है इसी के बारे में दोस्तों इस वीडियो में चर्चा करेंगे, क्योंकि ज़रूर अभी जिस तरीके का बाज़ार है और जिस तरीके का बाज़ार में आपको उतार चढ़ाव देखने को मिल रहा है, ये क्वेश्चन अपने आप में आपको आपके मतलब दिमाग में आएगा कि Listing मतलब अच्छी होगी, नेगेटिव होगी, पॉजिटिव होगी, कितने ऊपर होगी, कितने नीचे होगी। तो इसी को थोड़ा बहुत समझने की कोशिश करेंगे, तो वीडियो को देखिएगा पूरा। उससे पहले फ्रेंड्स, अभी तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा। तो फ्रेंड्स, जिनको भी IPO लगा है टू एटी रुपीज़ का आपको एक शेयर मिला है। कुल मिला के कितने शेयर्स मिले हैं? कुल मिला के आपको 53 शेयर्स मिले हैं in a single lot. 53 shares मिले इन अ सिंगल लॉट। कुल मिला के दोस्तों इस IPO का जो साइज़ था वो 549 करोड़ का था। लेकिन हमेशा याद रखिए कोई भी IPO हो उसके अंदर आपको देखना है सब्सक्रिप्शन, कि कितना पैसा निकल कर आया था उस इशू के अंदर, कितना सब्सक्रिप्शन रिसीव हुआ था उस इशू के अंदर। और देखना किसको है, क्यू आई बीज़ को। क्यू आई बीज़ ने 105 गुना के आसपास दोस्तों इस इशू को भरा था। 105 टाइम्स के आसपास ये जो इशू था वो भरता हुआ नजर आया था फ्रॉम द क्वालिफाइड इंस्टीट्यूशंस। तो क्यू आई बीज़ जब दोस्तों ज़्यादा भरते तो इसका मतलब क्या है कि डेफिनेटली इस इशू के अंदर कुछ ना कुछ तो बात होगी, कुछ ना कुछ तो मतलब होगा, तभी जाकर दोस्तों पैसा जो है वो बेसिकली लगाते हुए नजर आए हैं क्यू आई बीज़। तो एग्जैक्टली वही था। कुल मिला के क्यू आई बीज़ ने इसके अंदर 11,540 करोड़, 11,540 करोड़ के आसपास अप्लाई करे। तो इसका मतलब क्या है, सिंपल सिंपल कि दोस्तों क्यू आई बीज़ डेफिनेटली इस IPO के अंदर इंटरेस्टेड थे, तभी इतना पैसा लगाया। इसके अलावा अगर बाकी कैटेगरीज देखें तो 55 गुना एच नाइन पोर्शन सब्सक्राइब हुआ and 19.94 times retail portion subscribe हुआ। लेकिन ऑल एंड ऑल जो बॉटम लाइन है वो यही है कि सब्सक्रिप्शन इस इशू के अंदर आपको बढ़िया आता हुआ देखने को मिला। कंपनी को ऑलमोस्ट रिसीव हुए nineteen thousand nine hundred fifty five crore. तो इसका मतलब ये था कि सब्सक्रिप्शन जो है वो काफ़ी शानदार देखने को मिला। अब दोस्तों कोई भी IPO है तो वो ज़रूर हम उसकी Listing किस तरीके से देख सकते हैं, वो है वैल्यूएशन, राइट। कंपनी की वैल्यूएशन किस प्रकार की। तो इस कंपनी की जो वैल्यूएशन है आप देख सकते हैं, वैल्यूएशन कंपनी की जो पोस्ट प्राइस टू अर्निंग बैठता है वो ऑलमोस्ट है 23.23 टाइम्स। कितना है? 23.23 टाइम्स। कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी आप देखिए, इस कंपनी का रिटर्न ऑन इक्विटी ज़्यादा है रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड से। ये बहुत कम कंपनी में देखने को मिलता है, लेकिन अच्छा ही संकेत है, कोई नेगेटिव संकेत नहीं है। रिटर्न ऑन कैपिटल एम्प्लॉयड भी आप देखिए 28.16% है और रिटर्न ऑन इक्विटी है 29.98% यानी क्लोज टू 30%। इतना आपको कंपनी का return on equity and return on capital employed देखने को मिल रहा है। तो ये दोनों पैरामीटर्स पे देखिए, कोई भी कंपनी है 20 से ऊपर अगर ला, ला रही है तो इसका मतलब ये है कि कंपनी बहुत बढ़िया है। 25 से ऊपर लेके आ रही है तो कंपनी दमदार है, मतलब कंपनी के अंदर दम है और कंपनी को अपने पैसों को घुमाना आता है। जो पैसा कंपनी उठा रही है यानी डेट पे, उस पैसों का यूटिलाइजेशन कंपनी बहुत ही बढ़िया ढंग से कर रही है। ये दोस्तों आर ओ सी का मतलब होता है, जो एग्जैक्टली यहाँ पर हमको देखने को मिल रहा है। डेट टू इक्विटी भी काफ़ी मैनेजेबल है, ओनली 0.65, एक से नीचे होता है डेट टू इक्विटी, तो बहुत बढ़िया माना जाता है, ठीक है। लेकिन ज़रूरी जो मैंने कहा शुरुआत में वो है वैल्यूएशन, राइट। 23.23 का कंपनी का प्राइस अर्निंग है। अब मैं आपको इसके लिस्टेड पीयर्स दिखाता हूँ।
देखिए इस कम बहुत सारी कंपनीज तो लॉस में भी है, तो उस, इसके कारण उनका प्राइस अर्निंग नहीं है, जैसे आदित्य बिरला फैशन का नहीं है। लेकिन जो कंपनीज लिस्टेड है और जो मुनाफा कर रही है तो उनका जो प्राइस अर्निंग है, जैसे गो फैशंस 88.24 के प्राइस अर्निंग पे ट्रेड कर रही है, अरविंद फैशन 157.08 की प्राइस अर्निंग पे ट्रेड कर रहा है, केवल किरान क्लो, क्लोथिंग ऑलमोस्ट दोस्तों 40.24 की प्राइस अर्निंग पे ट्रेड कर रहा है। तो सिंपल बात क्या है कि कंपनी अपना IPO का जो वैल्यूएशन लेकर आई है, जिस प्राइस पे लेकर आई है, उसके हिसाब से कंपनी का वैल्यूएशन है अराउंड 24 टाइम्स, ठीक है। इसके लिस्टेड पीयर्स अगर आप देखेंगे तो कोई भी 40 के नीचे भी नहीं है। तो इसका मतलब क्या है कि कंपनी के वैल्यूएशंस क्या हुए, बहुत अट्रैक्टिव देखने को मिले, राइट। कंपनी देखिए मेजरली पैसा अपने ई बी ओस से कमाती है। ई बी ओस का मतलब क्या होता है? Exclusive brand outlets, right. Exclusive brand outlet से दोस्तों कंपनी का मेजोरिटी ऑफ द अर्निंग्स होता है। मल्टीपल ब्रांड आउटलेट्स या फिर एम बी ओस जैसे हम कहेंगे, उससे कंपनी का बिजनेस ठीक ठाक होता है, लेकिन मेजरली पैसा कंपनी अपने खुद के ब्रांड आउटलेट से बनाता है। देखिए रिस्क ज़रूर है इस बिजनेस के अंदर, ऐसा नहीं कि कोई भी रिस्क नहीं है। जो एक रिस्क है, इनका जो मेजर बिजनेस है दोस्तों वो कंसंट्रेटेड है मेंस कैजुअल वेस्टर्न वियर पे। अब ये बात ध्यान रखिए कि कंपनी को डाइवर्सिफिकेशन करना पड़ेगा, मतलब आने वाले समय के अंदर कंपनी को आ, सारे देखिए मतलब दोनों मेल फीमेल दोनों के लिए मेरे हिसाब से कपड़े बनाने पड़ेंगे, मेल के लिए तो बना ही रही है, लेकिन हाँ कंपनी उधर भी अगर डाइवर्सिफिकेशन करेगी तो डेफिनेटली थोड़ा बहुत रेवेन्यू कंपनी वहाँ से भी जनरेट कर पाएगी, जो मुझे लगता है बढ़िया है। बाकी हाँ एज सच बहुत बड़ी बड़ी कोई खास प्रॉब्लम्स नहीं है, ये हमको साफ साफ नजर आया कंपनी के अंदर। वैल्यूएशन जैसे मैंने बताया आप उसके देख सकते हैं, जो भी लिस्टेड पीयर्स है उनसे काफ़ी अट्रैक्टिव देखने को मिलती है। कंपनी का रेवेन्यू ज़रूर उतना नहीं है जैसे कि जितना दोस्तों आदित्य बिरला फैशन का है, वो काफ़ी शानदार है। लेकिन हाँ ओवरऑल जो बताने वाली बात है कि इस कंपनी का भी रेवेन्यू ठीक ठाक है और कंपनी की जो अर्निंग्स है उसके हिसाब से जिस वैल्यूएशन पे कंपनी अपना IPO लेके आती है वो इसके लिस्टेड पीयर से तो काफ़ी ज़्यादा नीचे है, because 23.22 का इनका है और बाकी सबका आप देख सकते हैं 88.24, 157 एंड 40.24, जो अपने आप में दिखता है कि काफ़ी ज़्यादा है इसके लिस्टेड से। और रिटर्न ऑन नेटवर्थ भी अगर आप नोटिस करेंगे तो कंपनी का 29.98% का है, इसका तो नेगेटिव में है, इनका 17.72% है, 4.2% है, 23.2%, 22% है। तो सारी जो पैरामीटर्स मैंने देखे वहाँ पर मुझे कंपनी के अंदर ऐसा कुछ नेगेटिविटी दिखी नहीं, बल्कि कंपनी वैल्यूएशन हिसाब से भी काफ़ी अट्रैक्टिव नजर आई। अब बात करते हैं कि लिस्टिंग होगी कहाँ। तो इस कंपनी की जो करंट ग्रे मार्केट है उसके हिसाब से दोस्तों ये जो IPO है वो लिस्ट हो सकता है अराउंड 28.57% ऊपर, यानी ऑलमोस्ट आपको तीन सौ साठ रुपये के आसपास इसकी लिस्टिंग देखने को मिलेगी। यानी इसके हिसाब से अगर मुनाफा देखा जाए, ऑलमोस्ट मुनाफा आपको कितना होगा, चार हज़ार दो सौ चालीस रुपये प्रति लॉट। इतना मुनाफे की एक्सपेक्टेशन से अगर 28.57% ऊपर ये कल खुलता है। देखिए मेरे हिसाब से जो मेरा लिस्टिंग एस्टिमेट बैठता है अब अब देखिए मेरे हिसाब से दोस्तों ये जो IPO है ये लिस्ट होगा अराउंड से थ्री एट्टी के बीच में। ज़रूर रेंज थोड़ी सी बड़ी है, लेकिन उसके पीछे का आप सबको रीज़न पता ही है, क्योंकि बाज़ार अभी काफ़ी ज़्यादा आई पी ओज़ के अंदर उतार चढ़ाव देख रहा है और आई पी ओज़ की लिस्टिंग बहुत अनएक्सपेक्टेड हो रही है। तो इसलिए 340 से 380 रुपये के बीच में इसकी लिस्टिंग होनी चाहिए। अगर 340 के नीचे लिस्ट हुआ तो बहुत ही ख़राब लिस्टिंग है, मतलब इतनी ख़राब लिस्टिंग की एक्सपेक्टेशन कोई नहीं कर सकता है। और अगर 380 रुपये के आसपास लिस्ट होता है तो ये बात मान के चलिए कि बाज़ार कंपनी के वैल्यूएशन को सलाम कर रहा है, जो वैल्यूएशन सही लेके आ रहा है उसको बाज़ार रिवॉर्ड भी कर रहा है। तो अगर दोस्तों कल ये 380 के आसपास लिस्ट होता है तो इसका मतलब सिंपल बात है, इसके वैल्यूएशंस के कारण ये IPO इतना ऊपर लिस्ट होता है, राइट। तो इसका मतलब सिंपल सी बात है कि 3180 से 5300 रुपये तक का मुनाफा आप मान के चल सकते हैं कि आपको हो सकता है। इस तरह की एक्सपेक्टेशन अगर आप करके चल रहे हैं तो वो गलत नहीं होगा। ज़रूर कंपनी ऐसे कोई बुरी नहीं है, मतलब अगर आप मुझसे पूछेंगे वैल्यूएशंस अच्छे हैं, कंपनी लगातार प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है, लगातार प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है, ऐसा भी नहीं है, लेकिन हाँ प्रॉफिट रिपोर्ट कर रही है, ये बात सही है। तो आई थिंक इस पूरे इंडस्ट्री के अंदर मेरे सबसे ग्रोथ देखने को मिलेगी। जो इंडिया का अपैरल मार्केट है, माना जाता है कि 18% के सी ए जी आर से ग्रो करेगा। तो जब 18% के सी ए जी आर से कोई इंडस्ट्री ग्रो करेगी तो उस कंपनी, उन कंपनीज के अंदर मुझे लगता है कि अच्छी खासी आपको revenue in terms of revenue growth देखने को मिलेगी, एंड डेफिनेटली वो कंपनीज बढ़िया ग्रोथ कर सकती है। तो मेरे हिसाब से एक ऐसी कंपनी है जिसको आप नज़र रख सकते हैं for a longer term. Simple सी बात है, जिनके पास आया है, लेकिन अगेन थोड़ा सा लॉन्ग टर्म के लिए खुद की स्टडी करिएगा, थोड़ी सी कंपनी को पढ़िएगा, उसके बाद जाके लॉन्ग टर्म रखने का सोचेगा। बाकी अगर आप मुझसे पूछेंगे जिनके पास नहीं आया क्या करना चाहिए, सिंपल सी बात है, अगर आपको ये मिलता है अराउंड 300, 320, 330, तो मेरे हिसाब से कोई ख़राब लेवल्स नहीं होंगे इसके अंदर एंट्री लेने के। अगेन कोई बाय सेल कॉल नहीं है, सिंपल सा व्यू है जो मैंने आपको बताया। कोई बाय से बाय सेल रिकमेंडेशन के लिए आप अपने financial advisor से कंसल्ट करें। तो फ्रेंड्स इस वीडियो में तो इतना ही था, बाकी मेरा जो व्यू है वो तो मैंने आपको बता दिया। होपफुली आपको बढ़िया लगा होगा। अगर आपका कोई भी व्यू हो तो कमेंट सेक्शन में जरूर बताइएगा। इस वीडियो में इतना ही था। Thank you.